Hello students, a very good morning to one and all. In last session we have discussed about the uh, endurance limit, okay, as well as the stress concentration, no sensitivity, no sensitivity index. इन सब टॉपिक को हमने डिस्कस किया ओके, साथ ही साथ हमने ये भी देखा कि एंड्योरेंस स्ट्रेंथ पे कौन कौन से फैक्टर हैं जो आपका अफेक्ट डालते हैं जैसे कि आ, आपने देखा था सरफेस फैक्टर हो गया साइज़ फैक्टर हो गया रिलायबिलिटी फैक्टर हो गया एंड मॉडिफिकेशन फैक्टर हो गया, ठीक है? और मॉडिफिकेशन फैक्टर का फटीग स्ट्रेस कंसंट्रेशन फैक्टर से क्या रिलेशन है, ओके? ये सारी चीज़ें हमने आपको लास्ट सेशन में डिस्कस किया, okay? In today session we are going to discuss about the combined steady and alternating stress okay that means कोई मेंबर है, कोई आपका मशीन कंपोनेंट है जहाँ पे आपका स्टेडी और Alternating Stresses दोनों का उनका कॉम्बो लग रहा है, उनका कॉम्बिनेशन आपका एक्ट करे, उस केसेस में आपको यहाँ पे that means factor of safety क्या लेनी चाहिए या वहाँ पे आपका एस कितनी होती है या उनके लिए आपका जो पैरामीटर होते हैं उनके लिए जो आप uh, वहाँ पे कौन कौन से पैरामीटर हैं, कौन कौन से कॉन्सेप्ट आपको वर्क करते हैं। बेसिकली मैं बताऊँ तो यहाँ पे तीन फिनोमेना आपका सामने आते हैं ओके सेफ सेफ डिज़ाइनिंग के लिए ओके और कौन सी डिज़ाइनिंग कहाँ पे ऑप्ट करनी है that means कौन सा आपका डक्टाइल मटेरियल में लेना है, कौन सा आपका ब्रिटल मटेरियल में लेना है ओके ताकि आपकी आपका जो मशीन कंपोनेंट है वो सेफ़ रहे, वो डिज़ाइन आपकी सेफ़ रहे। तो वो तीन वो तीन आपका कॉन्सेप्ट कौन कौन से हैं? First one is the Soderberg criteria, second one is the Goodman and last one is the Gerber. ये तीन क्राइटेरिया हैं जिस पे आपको न्यूमेरिकल भी पूछा जाता है और आपको यहाँ पे थ्योरी भी पूछता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हम देखेंगे जहाँ पे Combined आपका स्टेडी और Alternating Stresses दोनों लग रहे हैं, उस केसेस में हम यहाँ पे कैसे फाइंड आउट करेंगे। ओके, सो लैंग्वेज देखें थोड़ा सा। When a component subjected to fluctuating stress, there is a mean stress sigma m as well as stress amplitude. यानी कि मान लिया कोई कहीं भी जो लोडिंग इंटेंसिटी है उसमें वेरिएशन है, मान लिया मैं कहूँ फॉर एग्जांपल किसी भी मशीन कंपोनेंट में 50 न्यूटन से लेकर के आपका 100 न्यूटन तक का लोड लग रहा है, तो यहाँ पे दो चीज़ें आपका आती हैं, एक आता है आपका मीन लोड और दूसरा आएगा आपका एम्पलीट्यूड उस ओके। तो मीन लोड के लिए क्या करना पड़ेगा आपका मीन वैल्यू आप जानते हैं कैसे निकालते हैं, okay, maximum plus minimum by two, जबकि एम्पलीट्यूड के लिए क्या करेंगे आपका maximum minus minimum by two. Same चीज़ आपका जैसे लोड में करते हैं वही चीज़ हम स्ट्रेस में करते हैं, ठीक है, वहाँ भी आपका मीन स्ट्रेस और स्ट्रेस एम्पलीट्यूड निकालते हैं। ओके, चलिए देखें कैसे करेंगे। It has been observed that the mean stress component has an effect on fatigue failure when it is present in the combination with an alternating component. Okay, the fatigue diagram for this For this general case is shown below. ये नीचे आपका डायग्राम नीचे दिखाया गया है। In this diagram the mean stress is plotted on the abscissa and while the while the stress amplitude that is plotted on the ordinate. यानी कि जो जो मीन स्ट्रेस है वो किस पे आपका एक्स एक्सिस के अलॉन्ग है प्लॉट किया गया है, जबकि आपका जो स्ट्रेस एम्पलीट्यूड है सिग्मा ए आप कह सकते हैं या सिग्मा we भी कह सकते हैं, वेरिएबल स्ट्रेस भी इसे बोलते हैं स्ट्रेस एम्पलीट्यूड को, तो वो कहाँ पे प्लॉट किया गया है, यो ऑर्डिनेट में, यानी कहाँ पे वाई एक्सिस के along. Okay, so the stress amplitude is plotted on the ordinate. The magnitude of sigma M and sigma A depend upon the magnitude of maximum and minimum force acting on the component. तो ये तो आपको इनिशियली मैंने बता ही दिया था कि मीन स्ट्रेस और स्ट्रेस एम्पलीट्यूड किस पे डिपेंड करेगा, मीन लोड और स्ट्रेस, आप मीन लोड और एम्पलीट्यूड पर। ओके, यानी कि कुल मिला के देखा जाए तो कितना मैक्सिमम लोड और कितना मिनिमम लोड लग रहा है उसके भी आप में आपका लोड के भी आप में क्या करेंगे, स्ट्रेस निकाल सकते हैं, क्योंकि आपको पता है स्ट्रेस क्या होता है, that is nothing but the load upon area, load upon cross sectional area आप यहाँ से निकाल पाएंगे। ओके, देखिए आगे, when stress amplitude sigma A is zero, यदि आपका स्ट्रेस एम्पलीट्यूड जीरो है, ठीक है, the load is purely static, उस केस में क्या हो जाएगा, यानी क्या है आपका वेरिएशन है ही नहीं है, क्योंकि स्ट्रेस एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे वेरिएशन नहीं रहेगा, यानी कि आपको डायनेमिक लोड नहीं बल्कि आप प्योरली स्टैटिक लोड हो जाएगा, ठीक है ना। And the criteria of failure is S U T और एस वाई टी। उस केस में आपको जो, जो फेलियर क्राइटेरिया रहेगा वो एस यू टी और एस वाई टी ही रहेगा, यानी कि अल्टीमेट स्ट्रेंथ या तो, या तो मटेरियल आपका अल्टीमेट स्ट्रेंथ पे फेल होगा या तो फिर यील्ड स्ट्रेंथ पे, डिपेंड करता है कि मटेरियल आपका that means brittle है या फिर डक्टाइल है। Okay, these limits are plotted on the abscissa. ये दोनों ही लिमिट आपका एस यू टी और एस वाई टी, यदि आपका मतलब कि जब ये कम्प्लीटली क्या हो आपका, यानी कि प्योरली स्टैटिक है उस केस में, ठीक है, यानी कि जब मीन स्ट्रेस रहेगा, ओके, तो उस केस में क्या रहेगा, ये, ये दोनों, ये दोनों प्लॉट किए जाएंगे। यहाँ पे देखिए आप नीचे आप डायग्राम में ये दोनों ही, दोनों ही टर्म आपका प्लॉट किए गए हैं नीचे एब्सिसा में। ये देखें एक्स एक्सिस के अलॉन्ग जो आप मीन स्ट्रेस काउंट करते हैं तो मीन एक्सिस के अलॉन्ग कौन से दो फैक्टर आएंगे, S Y T and S U T, यानी कि ये आपका किसके लिए है, आपका कंप्लीट स्टडी लोड के लिए, स्टैटिक लोड के लिए। जबकि जहाँ पे फ्लक्चुएटिंग या डायनेमिक लोड आएगा, ठीक है, साइक्लिक लोड आएगा, वहाँ पे क्या होगा, एंड्योरेंस स्ट्रेंथ आएगी, और एंड्योरेंस स्ट्रेंथ पे आपका that means वहाँ पे किस पे डिपेंड करेगा, ये सिग्मा ए, यानी कि आपका स्ट्रेस एम्पलीट्यूड पे आपका ये ड्रॉ किया जाएगा एस ई। ओके, तो देखिए यहाँ पे आप, यहाँ पे कहाँ तक हो गया आपका, These limits are plotted on the abscissa. When the mean stress uh, is zero, the stress is completely reversing and the criterion of failure is the endurance limit that is plotted on the ordinate, जिसको हम लोग ऑर्डिनेट पे प्लॉट करते हैं, ये हमें मैंने आपको दिखाया। When the component subjected to both components, यदि आपका दोनों का कॉम्बिनेशन हुआ, यानी कि स्टेडी और अल्टरनेटिंग स्ट्रेस दोनों लग रहे हैं, ठीक है, तो उस केस में क्या करना पड़ेगा आपको, सिग्मा एम और सिग्मा ए, ये जो आपका these, these two point, these two, uh, stresses are the, failure, failure criteria. Okay, then यहाँ पे जो फेलियर होगा फिर इनके कारण से होगा। The actual failure occurs at different scattered point shown in the figure, जो कि जिस डायग्राम में दिखाया गया है। फेलियर आपका इन दोनों ग्राफ के बीच में आपका कहीं भी हो सकता है, जैसे कि आपका फेलियर पॉइंट्स यहाँ पे ग्राफ में दिखाए गए हैं। Okay, there exist a border which divide safe and safe region from unsafe region for various combination of sigma M and sigma A. तो सिग्मा एम और सिग्मा ए की आ, कई सारी अलग अलग वैल्यूज़ के लिए, अलग अलग कॉम्बिनेशन के लिए एक आपका यहाँ पे इन्वेलप तैयार किया गया है, एक बाउंड्री तैयार की गई है आपका किसके बीच में, सेफ और अनसेफ रीजन के लिए। ओके, उसके लिए आपका अलग अलग क्राइटेरिया में अलग अलग चीज़ें आपका सेफ हैं और अनसेफ हैं। ठीक है, different criterion are propose to construct the border line dividing safe zone and failure zone. तो कई सारे यानी कि कई सारे मतलब कि क्राइटेरिया है जो आपको प्रपोज किए गए for the construction of the border line. Border line को बनाने के लिए यानी कि सेफ और अनसेफ के बीच का जो रीजन है उसके बीच का जो जो बॉर्डर लाइन ड्रॉ करने के लिए कई सारे यहाँ पे क्राइटेरिया प्रपोज किए गए। Okay, they include Gerber line, Soderberg line and Goodman line. यही आपका तीन आपका क्राइटेरिया है जो आपका प्रपोज किए गए। ठीक है, सेफ और अनसेफ के बीच में आपका जो डिवाइड करते हैं। जर्बर लाइन क्या होती है? A parabola curve joining SE on the ordinate to SUT on the abscissa is called the Gerber line. देखिए आपका, आप इसे जर्बर लाइन की बजाय जर्बर पैराबोला ही बोल सकते हैं क्योंकि आपका ये पैराबोलिक फॉर्म में रहता है, यानी कि मीन स्ट्रेस में आपका एस यू टी से और स्ट्रेस एम्पलीट्यूड में आपका एस ई के बीच में आप यहाँ पे जो कर्व प्लॉट करते हैं, यानी कि जो पैराबोला प्लॉट करते हैं, that is called the Gerber parabola. Okay, आप देख पा रहे हैं। Next one is the Soderberg line. Soderberg line के straight line joining S E on the ordinate to S Y T on the abscissa. Okay, तो Soderberg में क्या होता है, एंड्रेस स्ट्रेंथ को यील्ड स्ट्रेंथ से आपका यदि आप ज्वाइन करते हैं स्ट्रेट लाइन के द्वारा तो वो क्या होता है आपका, that is the Soderberg line. अब बात करते हैं गुडमैन लाइन की। गुडमैन लाइन में जैसा कि आप देख पा रहे हैं एंड्योरेंस स्ट्रेंथ किससे मैच हो रही है आपका, स्ट्रेट लाइन के द्वारा एस यू टी से। ठीक है, तो जब एस ई आपका एस यू टी से आपका डायरेक्ट लाइन के थ्रू आपका कॉन्टैक्ट में आती है तो उसे क्या बोलते हैं हम लोग, गुडमैन लाइन। तो ये तीन आपका जोन है, तीन आपका लाइन है, तीन बाउंड्री रीजन है जो आपका कहीं ना कहीं सेफ और अनसेफ को डिफाइन करता है। सेफ यानी कि जो इसके अंदर है, इसके क्लोज अंदर है, वो आपका सेफ रीजन है, और इस ये जो बाउंड्री लाइन के बाहर जाएंगे तो वो आपका अनसेफ रीजन है। ओके, तो मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा तीनों ही, चाहे Soderberg हो, चाहे गुडमैन हो, चाहे जर्बर है। ओके, क्लियर है। The Gerber parabola, the Gerber parabola fits the failure points of test data in the best possible way. आप देख पा रहे हैं कि जो जर्बर पैराबोला है वो आपका वह वहाँ पे फेलियर के चांसेस बिल्कुल नहीं है। ओके, तो fits the failure points of test data in the best possible way. Okay, क्योंकि हो सकता है यदि मान लिया कोई चीज़ जर्बर में फेल हो सकता है, गुडमैन में फेल हो सकता है, बट यदि वो जर्बर में जर्बर को फॉलो करते हैं तो वहाँ फेल नहीं है तो गुडमैन में फेल नहीं होगा और Soderberg में फेल नहीं होगा हंड्रेड परसेंट। ठीक है, क्लियर है। तो इसलिए क्या है आपका जो जर्बर पैराबोला है आपका The Gerber parabola fits the failure points of test data in the best possible way. The Goodman line fits beneath the scatter of this data. Uh, both Gerber parabola and Goodman line intersect at uh, one the ordinate to SUT on the abscissa. However, the Goodman line is safe from the design consideration because it is completely inside the Gerber parabola. क्योंकि आपका जर्बर के अंदर गुडमैन तो गुडमैन तो आपका जर्बर के कंपैरिजन में ज़्यादा सेफ है। सिमिलरली यदि Soderberg की बात करेंगे तो Soderberg क्या आपका वो गुडमैन से भी आपका अं, अंदर है तो वो उससे भी ज़्यादा सेफ है। Okay, the Soderberg line is more conservative failure criteria and there is no need to consider any yielding in this case. Okay, yield line is constructed connecting S Y T on both axis. एक यील्ड लाइन भी ड्रॉ किया गया है जो दोनों ही एक्सिस में आपका एस वाई टी को मिलाता है। It is called the limit of first cycle of stress. इसे हम फर्स्ट साइकिल स्ट्रेस की फर्स्ट साइकिल ही बोलते हैं। This is because of a part yield it has failed regardless of its safety in fatigue. Okay, अब देखिए आप जो इक्वेशन यदि आपको फाइंड आउट करना है तो आपको लाइन की इक्वेशन जब आपका दो दो एक्सिस पे लाइन इंटरसेप्ट करती है तो आपको याद होगा x upon A equal to x upon A plus y upon B equal to one होती है। ठीक है, अब इसके भी आप पे यहाँ पे जो इंटरसेप्शन है कहीं पे आपका एस वाई टी है, कहीं पे एस यू टी है, जबकि ऑर्डिनेट में क्या है हर बार एस ई ही एस ई आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे अलग अलग के लिए निकालेंगे, Soderberg के लिए निकालेंगे तो देखिए ज़रा x upon A x x axis में इंटरसेप्ट देखिए ज़रा क्या है, किसके लिए, Soderberg के लिए। तो Soderberg के लिए देखिए Soderberg लाइन सबका सबसे सेफ रीजन, वहाँ पे एक्स एक्सिस में इंटरसेप्ट क्या है, एस वाई टी है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे एक्स ए क्या है आपका सिग्मा एम है, तो sigma M upon S Y T आएगा, sigma M upon S Y T हो गया। सिमिलरली वाई एक्सिस के अलॉन्ग क्या है आपका सिग्मा ए है, स्ट्रेस एम्पलीट्यूड है और इंटरसेप्ट कितना है एस ई है, तो sigma A upon S E equal to one हो गया। इसी प्रकार जैसे कि आपने Soderberg के लिए निकाला है, इस पर आप गुडमैन के लिए निकाल सकते हैं, क्योंकि गुड, क्योंकि गुडमैन में क्या है आपका वहाँ पे जो फेलियर होता है आपका अल्टीमेट स्ट्रेंथ पे एस यू टी पर, तो sigma M upon S U T plus ये आपका जो वाई एक्सिस है वो तो सेम ही रहेगा, sigma A upon S E equal to one हो गया। इस पर आप जर्बर पैराबोला आप निकालेंगे। ओके, तो ये आपका मतलब कि यहाँ पे जो कुछ the Goodman line is widely used as the criteria of fatigue failure when component subjected to mean stress as well as stress amplitude. That means दोनों में देखा जाए कि क्या बोलते हैं Soderberg गुडमैन में, तो गुडमैन आपका हमेशा ज़्यादा यूज़ किया जाता है। रीज़न क्योंकि आपका यदि, यदि आप Soderberg यूज़ करते हैं तो वो डिज़ाइन नो डाउट आपका सेफ तो हो जाएगी, बट उसमें वो कहते हैं मोर सेफ डिज़ाइन हो जाती है, क्योंकि वहाँ पे कंपोनेंट में आपका मटीरियल ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाता है आपका। ठीक है, सेफ मतलब कि फेलियर के चांसेस ही नहीं रहते, बट उसके लिए क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है ज़्यादा से ज़्यादा मटीरियल लगाना पड़ेगा, तो मटीरियल जब आप लगाएंगे तो कॉस्ट बढ़ जाती है। ओके, तो कौन कौन से ऐसे रीजन है देखिएगा। The Goodman line is safe from design consideration because it is completely inside the failure points of the test data. Okay, second point है the equation of a straight line is simple compared with the equation of parabola curve. जैसे कि जर्बर में होता है उसी कंपैरिजन में क्या है आपका ये सेफ है। It is not necessary to construct scale diagram and a rough sketch is is enough construct fatigue diagram. यानी फटीग डायग्राम के लिए आपको यहाँ पे रफ स्केचिंग ही सफिशियंट है। Okay, So the theories uh, using such straight lines of uh, for predicting fatigue failure are called the linear theories. Okay, there are some theories that uh, use parabolic or elliptical curve instead of straight line. कई बार जैसे Soderberg और गुडमैन के अलावा भी आपका जो कर्व बनते हैं उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें पैराबोलिक या इलिप्टिकल कर्व को फॉलो करना पड़ेगा। And these theory are called the non linear theory. इन्हें क्या बोलते हैं हम लोग, नॉन लीनियर थ्योरी बोलते हैं। One of the most popular non-linear theories is the Gerber theory that is based on the parabolic curve. जो किस पे बेस्ड है आपका पैराबोलिक कर्व पर। और इसकी जो इक्वेशन आती है वो क्या आती है, sigma A upon S S E plus sigma M upon S U T का whole square equal to one. ठीक है, तो इस तरह से आपको यहाँ पे Soderberg, गुडमैन और जर्बर तीनों के आपका तीन, तीनों के लिए इक्वेशन आपने फाइंड आउट किया। इसमें आप फैक्टर ऑफ सेफ्टी को इन्वॉल्व कर सकते हैं और यहाँ पे कई बार यदि सेफ फैक्टर दिया रहता है तो आप उसकी हेल्प से मीन स्ट्रेस या स्ट्रेस एम्पलीट्यूड निकाल पाते हैं। Okay, so for today's it is more than enough. Thank you, thank you so much.